नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। अब बात करते हैं पॉलिटी की और पॉलिटी में आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर दिनेश गहलोत सर के ये क्लास के नोट्स अब आगे देखते हैं। आज मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की बात करेंगे। मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद की बात अपन करेंगे, ठीक है। मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद की बात करेंगे। मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद अनुच्छेद एक क्या कहता है कि राज्य जो है राज्यपाल की सहायता एवं सलाह हेतु जो है एक मंत्रिपरिषद होती है और मुख्यमंत्री इसका कौन होता है, प्रधान होता है। ये बात है एक सौ तिरसठ में, वन सिक्सटी थ्री में। राज्यपाल अपनी स्वविवेकीय शक्तियों को छोड़कर इस मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करता है। स्वविवेकीय शक्तियां जो प्राप्त है राज्यपाल को, उसको छोड़कर बाकी सारी जो है मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करेगा। 163 क्या कहता है, 163 में ये स्पष्ट उल्लेखित है कि मंत्रिपरिषद ने राज्यपाल को सलाह दी अथवा नहीं दी, और यदि दी है तो क्या दी है, इसे किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, चुनौती नहीं दी जा सकती, चैलेंज नहीं किया जा सकता। अब देखते हैं आर्टिकल 164, राज्यपाल जो है मुख्यमंत्री को नियुक्त करते हैं। राज्यपाल मुख्यमंत्री को क्या करते हैं, नियुक्त करते हैं। और व्यवहार में विधानसभा में बहुमत दल के नेता को मुख्यमंत्री के पद पर क्या किया जाता है, नियुक्त किया जाता है। मुख्यमंत्री की किसी भी प्रकार की कोई योग्यता संविधान में उल्लेखित नहीं है। मुख्यमंत्री की किसी भी प्रकार की कोई भी जो योग्यता है वो संविधान में उल्लेखित नहीं है। राज्यपाल मुख्यमंत्री को शपथ दिलाते हैं, हालांकि इस प्रकार की शब्दावली संविधान में नहीं है। राज्यपाल जो है मुख्यमंत्री को शपथ दिलाते हैं, हालांकि इस प्रकार की शब्दावली जो संविधान में उल्लेखित नहीं है। आर्टिकल 164, 164 आर्टिकल देखें क्या है। 164 मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल जो है मंत्रियों को नियुक्त करते हैं, उन्हें शपथ दिलाते हैं। मुख्यमंत्री को जो है राज्यपाल मंत्रियों को नियुक्त भी करते हैं, उन्हें शपथ भी दिलाते हैं। अनुच्छेद 164, 164 में ये स्पष्ट उल्लेखित है कि सभी मंत्री जो है राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहते हैं, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहते हैं। राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर किसी भी मंत्री को बर्खास्त कर सकते हैं। सभी मंत्री राज्यपाल को संबोधित करते हुए अपना क्या देते हैं, इस्तीफा देते हैं। मंत्री की शपथ के प्रारूप का उल्लेख अनुसूची 3 में है। मंत्रियों के जो है शपथ के प्रारूप का उल्लेख अनुसूची 3 में है। अनुसूची के अनुसार बात करें, अनुसूची 3 के अनुसार ना, सभी मंत्री विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान में दिए गए पद की शपथ लेते हैं। वे श्रद्धा और निष्ठा की शपथ लेते हैं। भारत की प्रभुता एवं अखंडता को बनाए रखने की क्या लेते हैं, शपथ लेते हैं। वे बिना किसी भय यानी डर के, पक्षपात के, बिना किसी डर, भय, पक्षपात, अनुराग एवं द्वेष के स्थान पर सभी लोगों के साथ न्याय करने की क्या लेते हैं, शपथ लेते हैं। सभी मंत्री व्यक्तिगत रूप से जो देखिएगा, व्यक्तिगत रूप से तो राज्यपाल के प्रति और सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं।
अनुच्छेद 164 में स्पष्ट उल्लेखित है कि राज्यपाल जो है छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा राज्यों में जो एक जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति करेगा। किसमें लिखा हुआ? 164 में लिखा हुआ। इसमें यह भी उल्लेखित है कि वो मंत्री अनुसूचित जाति एवं पिछड़े वर्गों के कल्याण से संबंधित मामले भी क्या देखेगा, ठीक है। अब बात करें नाइनटीन फोरवें संविधान संशोधन से पूर्व अनुच्छेद 164 में बिहार शब्द भी लिखा हुआ था, लेकिन चौरानवे संविधान संशोधन के द्वारा बिहार शब्द को हटाकर छत्तीसगढ़ एवं झारखंड शब्द जोड़ दिया गया। अब देखते हैं अनुच्छेद 164 में ये स्पष्ट उल्लेखित है कि मंत्रिपरिषद में अधिकतम सदस्य संख्या विधानसभा सदस्य संख्या का 15% होगी, यानी न्यूनतम संख्या 12 होगी। यानी मंत्रियों की संख्या कितनी होगी मंत्रिपरिषद में? 15%, जितनी विधानसभा की सदस्य संख्या उसकी 15% होगी, ठीक है, न्यूनतम 12 होगी। मूल संविधान में मंत्रिपरिषद की संख्या के संदर्भ में कोई प्रावधान नहीं था। ये प्रावधान वर्ष 2003 में जो है इक्यानवे संविधान संशोधन के द्वारा किया गया। 15% या तो 15% तथा संख्या 12 के में जो है मुख्यमंत्री भी शामिल होता है, याद रखना मुख्यमंत्री समेत है ये ना। बात करें 164 में और क्या है, 164 में ये उल्लेखित है कि मंत्री बनने हेतु विधानमंडल का सदस्य होना आवश्यक है। मंत्री बनते हैं अब विधानमंडल के सदस्य होना आवश्यक है। यदि कोई मंत्री विधानमंडल का सदस्य नहीं है तो पद ग्रहण करने के बाद जो है छः महीने के अंदर अंदर उसे विधानमंडल का सदस्य बनना होता है। उनका स्थान वरना क्या हो जाएगा, रिक्त हो जाएगा स्थान, है ना। अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर वन डबल सेवन में ये उल्लेखित है कि मंत्री चाहे किसी भी सदन का सदस्य हो, उन्हें दोनों सदनों की बैठकों में भाग लेने तथा बोलने का अधिकार है, लेकिन मत उसी सदन में देगा जिस सदन का वो सदस्य है। मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा करना मुख्यमंत्री का कार्य है। मंत्रियों के बीच विभागों के बंटवारे के संदर्भ में कार्य आवंटन के नियम राज्यपाल बनाते हैं। 167 की बात करें, 167 मुख्यमंत्री के कर्तव्य का उल्लेख है। इसके अनुसार मुख्यमंत्री का ये कर्तव्य है कि वो जो राज्यपाल को राज्य प्रशासन के संदर्भ में सूचना देगा, राज्यपाल को विधानमंडल के विधि संबंधी मामलों की जानकारी देगा, ठीक है, और राज्यपाल द्वारा कहे जाने पर किसी विषय पर मंत्रिपरिषद में परिचर्चा करवाना। आर्टिकल 163, 164, 167 में मुख्यमंत्री और राज्यपाल के संबंधों को परिभाषित किया गया है। मंत्रियों के वेतन भत्तों का निर्धारण राज्य विधानमंडल करता है। कौन करता है? राज्य विधानमंडल। अब बात करते हैं राज्य विधानमंडल 168 राज्य विधानमंडल में राज्यपाल, विधान सभा और विधान परिषद शामिल होती है। 168 की बात करें, अनुच्छेद 168 में उन राज्यों के नामों का उल्लेख है जहां विधान परिषद है। ये राज्य निम्न है: उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना।
तेलंगाना, महाराष्ट्र। अनुच्छेद 169 में विधान परिषद के गठन, उत्साधन यानी समाप्त करने की प्रक्रिया का उल्लेख है, जो कि निम्न है। सम, संबंधित राज्य की विधानसभा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित एवं मतदान करने वालों के दो बटा तीन बहु इस प्रस्ताव पर सहमत हो जाएं तो राज्य तो इस राज्य विधान परिषद का गठन हो जाता है 169 में ना। जुलाई 2021 में पश्चिम बंगाल की विधानसभा ने जो है विधान परिषद के गठन हेतु एक प्रस्ताव पारित करके संसद को भेजा है। बात करें शांता शांताराम नाम, देखो नामक समिति का संबंध विधान परिषद के गठन से, शांताराम का, शांताराम समिति बनी, उसका जो संबंध है वो विधान परिषद के गठन से। विधान परिषद की समाप्ति हेतु भी यही प्रक्रिया है। संबंधित राज्य की विधानसभा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित एवं मतदान करने वालों के दो बटा तीन बहुमत से प्रस्ताव पारित करें और संसद यदि उससे सहमत है तो उस राज्य की विधान परिषद को समाप्त किया जा सकता है। अब बात करें अनुच्छेद 169 में ये स्पष्ट उल्लेखित है कि विधान परिषद के गठन अथवा उत्साधन समाप्त के लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की जो प्रक्रिया है संविधान संशोधन की, इसकी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर विधान परिषद की संरचना का उल्लेख है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में विधान परिषद में अधिकतम सदस्य संख्या विधानसभा की जो है कुल सदस्य संख्या के एक बटा तीन तथा न्यूनतम कितनी होगी, चालीस होगी विधान परिषद में, ठीक है ना। विधान परिषद में कुल सदस्य संख्या जो विधानसभा की सदस्य संख्या उसका एक बटा तीन होगी, न्यूनतम कितनी हो सकती है, चालीस हो सकती है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर की बात करें, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में के अनुसार बात करें विधान परिषद की संरचना इस प्रकार से है। जिला पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के सदस्यों द्वारा चुनाव एक बटा तीन, एक बटा तीन जो सदस्यों का चुनाव होगा जिला पंचायत एवं नगर पालिकाओं के सदस्यों द्वारा, ठीक है। उसके बाद माध्यमिक विद्यालयों में जो है तीन वर्ष से पढ़ाने वाले शिक्षकों द्वारा चुनाव होगा एक बटा बारह, कितना, एक बटा बारह। स्नातक जो ग्रेजुएट हैं तीन वर्ष वाले, वो जो यानी ग्रेजुएशन जिनकी जिनकी तीन वर्ष में हुई है वो वाले, ठीक है, वो कितने परसेंट का करेंगे चुनाव, एक बटा बारह का। विधानसभा के सदस्य द्वारा चुनाव एक बटा तीन का वो करेंगे। राज्यपाल द्वारा मनोनयन एक बटा छः सदस्यों का मनोनयन करेगा। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में ये स्पष्ट उल्लेखित है कि राज्यपाल जो है साहित्य, विज्ञान, कला, सह, सहकारी आंदोलन, समाज सेवा में व्यवहारिक जो अनुभव है, अनुभव रखने वाले विशेषज्ञों को राज्यपाल विधान परिषद में क्या करते हैं, मनोनीत करते हैं। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में स्पष्ट उल्लेखित है कि इन सदस्यों का चुनाव एकल संक्रमणीय आनुपातिक पद्धति से होता है। एक सौ इकहत्तर में दे रखा है। अब योग्यता उसके बारे में आगे बात करेंगे। नमस्कार।